जय हिंद। इन दिनों ruchi soya का fpo खुला हुआ है और जब से यह ruchi soya का fpo आया है, बाजार में चारों तरफ fpo शब्द की चर्चा जोर शोर से सुनाई दे रही है। ऐसे में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि यह fpo क्या होता है, कंपनियां fpo लेकर क्यों आती हैं तथा अगर हमें इससे पैसा कमाना है तो हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर करना चाहिए तो किस तरह से करना चाहिए। इन्हीं सब मुद्दों पर इस वीडियो में एकदम आसान भाषा में बात होगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जान जाइए कि कोई भी कंपनी अगर पैसा उठाना चाहती है, किसी कंपनी को पैसे की जरूरत है तो तीन तरीके से पैसे उठाती है। एक आईपीओ के जरिए, दूसरा Right Issue के जरिए और तीसरा fpo के जरिए। आईपीओ यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, लेकिन यह तब कंपनी लेकर आती है जब शेयर बाजार में लिस्टेड नहीं होती और पहली बार लिस्टेड होने जा रहे होते हैं तब। तो जब पहली बार कंपनी शेयर बाजार में लिस्टेड होने जा रही है और उसको पैसे की जरूरत है तब वह आईपीओ लेकर आती है। और लेकिन अगर एक बार कंपनी शेयर बाजार में जब लिस्टेड हो जाती है उसके बाद अगर पैसों की जरूरत है तब कंपनियां Right Issue और fpo के जरिए पैसा उठाती है। अब यह Right Issue क्या होता है, इसके जरिए कंपनियां किस तरह पैसा उठाती है तथा हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाकर अपने प्लेलिस्ट के Share Market वाले फोल्डर में डाला हुआ है। अगर आप देखना चाहें तो इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख और समझ लीजिएगा। हम लोग इस वीडियो में सिर्फ fpo के बारे में बात करेंगे। fpo यानी कि follow on public offer, इसके जरिए कंपनी किस तरह से पैसा उठाती है और हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। एक बात आप यहाँ समझ जाइए कि आईपीओ किसी भी कंपनी का सिर्फ एक बार आता है, लेकिन यह जो Right Issue है और जो fpo है यह कंपनियां बार बार लेकर आ सकती हैं जब जब इनको पैसे की जरूरत पड़े तब। ओके, अब समझिए कि आखिर fpo में होता क्या है, हम fpo में कैसे अप्लाई करते हैं। तो समझेंगे fpo जो होता है सेम एज आईपीओ की तरह होता है। जिस तरह जब कोई कंपनी आईपीओ लेकर आती है तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले उसका डेट निकाला जाता है कि इतने डेट तक आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसी तरह fpo का भी डेट निकाला जाता है। आईपीओ में क्या होता है, इशू साइज होता है, उसी तरह fpo का भी इशू साइज होता है, अर्थात इतना रुपया कंपनी बाजार से उठाने जा रही है। आईपीओ में क्या होता है कि उसका प्राइस होता है, इसी तरह fpo का भी प्राइस होता है। और आपको पता है आईपीओ में तो लॉट में शेयर खरीदा जाता है, एक दो चार पाँच शेयर आप अपने मन से तो खरीद नहीं सकते हैं। उसी तरह fpo में भी लॉट में आपको शेयर खरीदना होता है, एक लॉट में दस पंद्रह बीस जितने शेयर्स होते हैं वो आपको खरीदना होता है। तो यहाँ तक आप बातें समझ गए। अब मैं आपको बताता हूँ कि हमें fpo में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो देखिए, यह डिपेंड करता है दो तीन प्रमुख बातों पर, जिसके बारे में अब आपको बताने जा रहा हूँ, आप ध्यान से समझिएगा। अगर आप fpo के जरिए पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको दो तीन बातों को ध्यान में रखना होगा। सबसे पहले देखना होगा कि fpo जो कंपनी लेकर आई है वो उसमें नया शेयर इशू कर रही है कि नहीं। अगर नया शेयर इशू कर रही है तभी उस fpo के जरिए जो पैसा उठाया जाएगा उससे कंपनी को फायदा होगा। और दूसरी बात कि जो कंपनियां नया शेयर इशू कर रही हैं वो किस काम के लिए इशू कर रही हैं, मतलब कहीं कर्जा चुकाने के लिए तो वो पैसा का इस्तेमाल नहीं करेंगी, या जो पैसा fpo के जरिए कंपनी उठा रही है उसका इस्तेमाल अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना, नया प्लांट लगाने में कर रही है। तो अगर fpo के जरिए पैसा जो कंपनी उठा रही है उसका प्रयोग कर्जा चुकाने में करती है तो फिर उससे कंपनी को कोई खास फायदा होगा नहीं। हाँ, अगर जो पैसा उठाती है fpo के जरिए कंपनी उसका इस्तेमाल नया प्लांट लगाने में, अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने में करती है, तब ठीक है, तब आप अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा चीज हमें यह देखना होता है कि कहीं प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी तो सेल नहीं कर रहे हैं। अगर प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी बेच रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि जो पैसा मिलेगा वो कंपनी को नहीं मिलेगा बल्कि प्रमोटर्स को मिलेगा और प्रमोटर्स पैसा लेकर कंपनी से निकल जाएंगे। जैसे पेटीएम के केस में हमने देखा, पेटीएम का जब आईपीओ आया था तो टोटल ऑफर फॉर सेल था, सारे पैसा प्रमोटर्स को मिला, प्रमोटर्स लेकर निकल गए।
तो अगर प्रमोटर्स को पैसा मिलता है तभी तब भी आपको इसमें अप्लाई करने से बचना चाहिए। अब जैसे ruchi soya के केस में क्या हो रहा है, आपने देखा होगा कि बाबा रामदेव इसमें कोई नया शेयर इशू नहीं कर रहे हैं, बल्कि इसमें प्रमोटर्स ही अपनी हिस्सेदारी बेच रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं। हालांकि इसमें दिक्कत यह है कि प्रमोटर्स के पास इस ruchi soya कंपनी में 99% की हिस्सेदारी है और सेबी के गाइडलाइंस के मुताबिक किसी भी कंपनी में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी 75% से अधिक नहीं होना चाहिए। तो इनकी तो मजबूरी है कि इन्हें अपना जो प्रमोटर्स का होल्डिंग है उसको घटाना होगा और प्रमोटर्स के होल्डिंग घटाने के लिए प्रमोटर्स को अपनी हिस्सेदारी बेचनी होगी। तो इस एफपीओ के जरिए जो पैसा मिलेगा वो ruchi soya कंपनी को नहीं मिलेगा, बल्कि प्रमोटर्स को मिलेगा और प्रमोटर्स अपना पैसा लेकर चलते बनेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी, एफपीओ क्या होता है, एफपीओ में हमें आप कैसे अप्लाई करना चाहिए और अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर Follow कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।